Kolkata से एक महत्वपूर्ण खबर सामने आ रही है, जहां 8 अगस्त को हुए ट्रेनी डॉक्टर से रेप और मर्डर केस में न्याय की मांग को लेकर जूनियर डॉक्टर्स ने पुलिस हेडक्वार्टर के बाहर जोरदार प्रदर्शन किया। जूनियर डॉक्टर्स का आक्रोश इस कदर बढ़ गया कि उन्होंने कोलकाता पुलिस आयुक्त विनीत गोयल के इस्तीफे की मांग कर दी। इस बीच CBI ने भी इस मामले में बड़ी कार्रवाई करते हुए आरजी कर मेडिकल कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष और तीन अन्य लोगों को भ्रष्टाचार के आरोपों में गिरफ्तार किया है। आज इन्हें कोर्ट में पेश किया जाएगा। सोमवार को डॉक्टरों ने लाल बाजार पुलिस हेडक्वार्टर तक रैली निकालने का प्रयास किया, जिसमें बड़ी संख्या में आम जनता भी शामिल हुई, लेकिन पुलिस ने उन्हें बीबी गांगुली स्ट्रीट पर ही बैरिकेडिंग पर रोक दिया। इसके बाद रात भर पुलिस की तैनाती बैरिकेड के दूसरी तरफ बनी रही। डॉक्टर्स ने अपना विरोध प्रदर्शन जारी रखते हुए बैरिकेड पर रीढ़ की हड्डी और लाल गुलाब लगाकर पुलिस का उनका फर्ज याद दिलाने की कोशिश की। डॉक्टर्स का कहना है कि पुलिस ने इस मामले की जांच में लापरवाही बरती है और जब तक उन्हें पुलिस कमिश्नर से मिलने की इजाजत नहीं मिलती वे धरने पर बैठे रहेंगे। इस दौरान कलकत्ता हाई कोर्ट के पूर्व जज और मौजूदा सांसद Abhijit Gangopadhyay भी प्रदर्शनकारियों का समर्थन करने पहुंच गए, लेकिन वहां मौजूद डॉक्टर्स ने उनके खिलाफ नाराजगी जाहिर की और गो बैक के नारे लगा दिए। गंगोपाध्याय ने स्पष्ट किया कि वह एक आम नागरिक के रूप में उनका समर्थन करने आए थे, न कि उनके खिलाफ। गंगोपाध्याय ने पुलिस कमिश्नर से अपील की कि कर, गंगोपाध्याय ने पुलिस कमिश्नर से अपील करते हुए कहा कि वे डॉक्टर से मिले क्योंकि वे गुंडे नहीं हैं बल्कि समाज के सम्मानित सदस्य हैं। ऐसे में उन्हें इंतजार करवाना उचित नहीं है। इस पूरे घटनाक्रम से Kolkata में तनाव का माहौल बना हुआ है और डॉक्टरों का आंदोलन जारी है।